हेलो बच्चो कैसे हैं आप सब लोग ? उमीद करते हैं आप सभी लोग अछे होंगे और अछे से पढ़ाई कर रहे होंगे आप तक जितने भी lecture अभी तक डिसक्स हो चुके हैं जितने भी lecture दिलिवर हो चुके हैं आपने सभी को Part 1 से देखना उरू भी कर दिया है और आज जो हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, वो लेक्षा नमबर 12 है, जो कि एक्सराइज 7.5 पर बेच्ट है, जो मैथड हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, वो आपका पार्सल फ्रेक्शन मैथड चल रहा था, इसका मैंने पार्ट वन डाल दिया है, तो वो आप लोग देख चु मैंने जो आपको बताया था, वो बच्छी कुछ इस तरह का पैटर्न था, पी एक्स प्लस क्यू था, डिवाइड में लिनियर फैक्टर्स थे, एक्स मैनस से एक्स मैनस बी के पैटर्न पे थे, उनके हमें पार्सल फ्रेक्शन को तोड़ने के बाद इंटिग्रेशन करना थ तो मैंने पार्सल फ्रेक्शन में आपको मैथर बताया था, कि आप क्या करें पहले वाले फैक्टर को a upon लिखें, प्लस दूसरे वाले फैक्टर को आप b के upon में लिखें और solve करिएगा, ध्यान रखना है यहाँ पे a और b कभी equal नहीं होना चाहिए, a not equal to b, क्योंकि अगर equal ह तो x equal to a, यहाँ से x minus a और x minus a ही मिरला होगा, तो x minus a का square बन जाएगा, जो कि आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, वो उस तरह का नहीं बनना चाहिए, दोनों फैक्टर अलाग होने चाहिए, linear होने चाहिए, और एक condition है कि degree of numerator always should be less than degree of denominator, तब आप इसे direct apply करेंगे, जहा तो हम लोग बाद में discuss करेंगे, तो सबसे पहले आज के lecture में हम लोग जो करने जा रहे हैं, उसको कैसे solve करेंगे, जब भी आपको P x plus q कोई repetitive factor मिले, repeat होने वाला factor मिले, उसके लिए आप क्या करें, उसकी जितनी power लगी है, तो 2 तक आप बढ़िएगा, तीन power हो तो 3 तक जा सबस्कोरो, x minus a, तो पहला factor आप x minus a, linear के upon में ही लिखें, plus, दूसरा factor है, नहीं है यहाँ पे, तो हम x minus a को ही दूसरा factor मानते हैं, लेकिन उसकी उतनी power तक जाएगा, यानि कि, अगर x minus a का whole square है, तो आप क्या करें, 1 upon में x minus a, b के upon में x minus a का whole square आप लिख रहे होंगे, तो आप क्या लिख रहे होंगे, plus c upon में x minus a का whole cube लिख रहे होंगे, और फिर वही काम a, b, c की value find out करो, और जिस तरह से pattern बन रहा होगा, उससे हम लोग वैसे solve कर लेंगे, ठीक है, तो चलो देखते हैं, आज हमें क्या करना है, question हमने आपके सामने लिखा है, 3x minus 1 upon में x plus 2 का whole square, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले, इसे partial fraction में तोड़ेंगे, तब जाके आप इसका integration करना शुरू करेंगे, तो partial fraction में तोड़ने के लिए 3x minus 1 upon में x plus 2 का whole square लिखा हुआ है, आप इसी क्या लिखेंगे, a upon में पहला factor, यानि की factor तो वही बनने वाला है, तो आप x plus 2 लिख आप की value निकाल लो, a, b की value निकालने के लिए वही हमारा काम है, क्या आप LCM लेंगे, यहां से क्या मिलेगा, 3x minus 1, equal हो जाएगा, LCM में x plus 2 का whole square लिखेंगे, तो एक लिखेंगे, पावर इसके अपाउन में x plus 2 लिखेंगे तो है, यहां पे 2 लिखेंगे, तो एक साथ मु आपकी होगी next, पिछले वाली वीडियो में, पिछले पार्ट में जो हम लोग method यूज कर रहे हैं, तो आप उस method से पहले कर सकते हैं, नहीं तो फिर direct नहीं यूज कर पाएंगे, direct से आपको कोई एकाद value मिल जाए, बट ऐसा chance अब नहीं बन रहा है, तो यहां पी क्या करें कोफिशंट को compare करके आप ABC की value निकाल सकते हो, जो कि विलाम ने टाइप A में जो पढ़ाया था, उसमें discuss नहीं किया था, आज हम लोग जो करने जाए उसे समझो, आप क्या कर रहे होंगे, AX लिख रहे होंगे, प्लस 2 A लिख रहे होंगे, और प्लस B लिख रहे होंगे, तो यहां पर बच्षे एक X के साथ A लिखा है और यहां पर X के साथ 3 लिखाए, तो A की value direct आपको कितनी मिल गजी 3 यहां पर 2 A माइनस B लिख और यहां पर कितना टो टो अबb कितनी 3 है तो आपको B की value निकालने का रास्ता खुल गया, देखो उस तरह minus 1 लिखा है, यह कितना, 3 टू जा 6 हो गया, उस तरह गया, तो minus 6 कितना हो गया, overall minus 7 हो गया, तो A, B की value हमारे सामने आचुकी है, तो अब हम क्या करेंगे, A, B की value कि यहाँ पर पुट करिये, और answer लिखे लो, A की value कितनी हो गया, 3 हो गया यहाँ पर, तो आपका question कैसे बदल किया जाएगा, 3 upon x plus 2, B की value कितनी minus 7 हो गया, तो minus 7 upon, इस तरह से हो गया, यहनि question हो गया, next slide पे चले, चलो यहीं देख सकते हैं, कुछ इस तरह से हो गया, हमें जो question equal to मिला था, यानि कि यह equal बच्चे लिख रहे होंगे, इसको integration के साथ equal क्या लिखेंगे, यह line, जो आप यहाँ लिख रहे होंगे, क्या लिख रहे होंगे, आप 3 upon x plus 2, और क्या लिख रहे होंगे, minus 7 upon x plus 2 का whole square, कुछ इस तरह से आप लिखेंगे, और integration यहाँ पी लगा, तो आप सबके साथ integration भी लगा लिखेंगे, इस तरह से, अब आपको one by one solve करना, इसका integration निकालो, दूसरे पार्ट का भी integration आप निकालो, और answer यहाँ पी रख देंगे, तो पहला वाला पार्ट तो आसान है, 3 upon में क्या लिखा है, x plus 2 है, तो क्या देगा, यह log देगा, x plus 2, और दूसरे बाले पार्ट को हम लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं, इतने पार्ट को क्या, i2, तो minus i2 हमें और solve करके लिखना, i2 के value क्या है, 7 upon में x plus 2 का whole square, i2 की value हम लोग निकालने जा रहे हैं यहांपे, 7 upon में 7 को बाहर कर लो, 1 upon x plus 2 का whole square, 1 upon में x हो linear हो, तब तो आप direct solve करिए, अगर नहीं हैं तो फिर क्या करो, इसको आप ले जाएए, x plus 2 अपर गया, तो हो गया, x plus 2 की power minus 2, x plus 2 अपर 2 और dx, अब हो आप इसको आप लाइए, l throughout here आप नहीं हो आप लाइए, x plus 2 equal to kate na t, यहां से dx equal to, आपको मिल जाएगा, dt, त आप यहां पर आपर रहे होंगे, value 7, integration, t to power minus 2, और dx जगर क्या रख रहे होंगे, dt रख रहे होंगे, तो कुछ इस तरह से बच्छे आपको यह मिला अब आप इसका integration कर रहे होंगे, ती की पावर मैनस 2 सौल करेंगे ती की पावर मैनस 1 बाई मैनस 1 बाई मैनस 1 बढ़ा होगा integration का formula हमने अप्लाई किया, axi power ndx को axi power ndx होगा, axi power n plus 1 upon me n plus 1 याई पावर को बढ़ाये, जितनी पावर बंजा उसी इस डिवाइड करें पावर को बढ़ाया, minus 2 plus 1, minus 1, 1 बढ़ाया याई कि minus 1 बढ़ाया, minus 1 बढ़ाया, तो minus 1 नीचे होगया और यहाँ पी क्या लिखाया था? अच्छा, 7 लिखा हुआ था, तो 7 आप यहाँ पर रख लीजिए, ठीक है value को वापस कर लीजिए, plus c यहीं पर लगाना है, जो लगा लो तो अब आप क्या लिख रहे होंगे? 7, t की value कितनी है? बढ़ाया, t की value है, x plus 2 यहाँ पी मिला होगा, x plus 2 की power में, minus 1, upon में, minus 1 solve करने पे आपको मिल जाएगा, c हाँ चोड़ दिया है, चलो c भी लिख लो यहाँ, minus 7 लिखा हुआ है, upon में कितना? x plus 2 लिखा हुआ है, minus 7 upon में, x plus 2 लिखा हुआ है और plus कितना है? c है यह आपको इस तरह से मिला, अब यह value आप रख दीजिए, कहाँ पर जहाँ question था तो हम लोग जो last में answer लाये थे, उसको हम क्या करेंगे? add कर लेंगे, question आपका जो चला था, वो यह था इसका answer, यह answer, minus i2 और करना है, यानि कि 3 log x plus 2 तो लिखना ही, 3 log x plus 2 तो लिखना ही, mod है, minus, और क्या लिखना होगा हमें? जो अभी हम लोग answer निकाल के लाये, किसका answer क्या निकाल के लाये? minus 7, चुकि यह i2 पार हमने अभी solve किया, इसका answer यह आया है, इसको बस हमें और जाके वहाँ पर लिख देना, add करके, हला कि minus है, तो minus की बज़े से क्या होने वाला, देखो, minus 7 upon x plus 2, तो minus 7 upon x plus 2 और dx, sorry, dx कहां से आ गया, plus c था, minus minus plus हो जाएगा, 3 log mod x plus 2 plus 1 upon 7 upon कर लो, x plus 2 और plus c, तो कुछ इस तरह से आपका question जो था, उसका answer आ रहा है, question क्या था, वो देखो, question था, 3x minus 1 upon x plus 2 का whole square, 3x minus 1 upon x plus 2 का whole square, तो इस तरह से बेटा यह solve हुआ है, इस तरह से इसको हमने solve किया, अरे भाई, मांजा, तो I hope अब चीजें थोड़ी सी difficult तो हो रही है, method जैसे बढ़ते जारे है, integration का बड़ा सा part discuss हो गया है, लगबग, अभी कुछ चीजें और बच रहे हैं, जैसे integration by part पढ़ना भी आपको बाकी है, definite integration पढ़ना भी बाकी है, तो आएंगी तरी तरी चीजे आएंगे, आप patience रखेंगे, अब EC में हम लोग दूसरी टाइप आप discuss करिये, तीसरी टाइप भी आपको मिलेगी, जहां पे आप factor कर रहे होंगे, तो नीचे quadratic बन रहा होगा, उपर भी कुछ ऐसा होगा, जहां पर डिवाइड करके हम लोग solve करेंगे, तो यहां तक की चीजी आज की lecture पर हमने discuss करेंगे, next हम लोग फिर से lecture लाएंगे, जो होगा उस वही देखेंगे, और आप से बस एक ही चीज की उमीद करतें, कि आप लोग इसको बहुत ज्यादा स्प्रेड करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोडिए, हम आपके सामने पूरे term 2 का जो भी बच्चे content है, वो फिर आपको डिलिवर कर रहे हैं इस चैनल पे, और लाइब क्लासिट भी आप अगर काया रहों तो वह भी आपको मिलेंगी, ठीक है, तो मिलते हैं बच्चे नेक्स पार्ट में, तब तक के लिए, थैंक्यू वेरी बच्चे नेक्स पार्ट में तब तक के लिए,